इस वीडियो में में देने वाला हूँ आपको बेसी गाइडन्स अबाउट दा सी वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें बेल आइकॉन को प्रेस करें ताके मेरी नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिक्रिशन आपको मिल सकें तो स्टार्ट करते हैं सी वीडियो एक लेंथी टॉपिक है जिसमें 16 चैप्टर यह सारे चैप्टर आपने गाइडन से नहीं करने अक्सर स्टूडेंट्स इसके बारे में पैनिक जाते हैं कि कौन सा चैप्टर कहां से करना है यूनिवस्टी क्वेस्टिन कौन-कौन से इंप और जो मेंगे चैप्टर पॉइंट्स में आपको बता रहा हूं आप मार्क कर लें ताकि आपका काम असान हो जाएं सी वीडियो इस में 16 चैप्टरें इसके दो पार्टें ए एक है हाट और दूसाए सर्कॉलेशन हाट 7 चैप्टर है सर्कॉलेशन हाट में से फाइव चैप प्रॉफ पास करने के लिए इसको पढ़ रहे हैं या आप गु toothpaste लेने चाहर के लिए पढ़े हैं तो पहले देख लेते हैं कि अकर आप जस्ट अपने क्या करना है हार्ट के फाइफ चेप्टर दे इन फाइफ चेप्टर में से आपने एक बार इनको गाइटन से रीड जरूर कर लेना है अब कौन कौन से चप्टर रीड करने है मैं आपको मार कर देता हूँ यह चप्टर नमबर 9 पहला चप्टर जो है काडियक मसल हार्ट as a pump यह आपने सारा गाइटन से रीड करना है Rhythmical Excitation of the Heart चप्टर नमबर 10 इसको मार कर लें यह भी आपने गाइटन से सारा रीड करना है चप्टर नमबर 11 जो है नार्मल एलेक्ट्रो काडियोग्राम यह आपने सारा गाइटन से रीड करना है चप्टर नमबर 12 पर मैंने यहाँ पे क्रास लगाया है इसकी वाइटा यह है कि आपने सारा गाइटन से रीड नहीं करना जस्ट टू टॉपिक्स करने वो मैं आपको इंडिविज्वल चप्टर की डीडेल में बता देता हूँ चप्टर नमबर 13 जो है यह वी आपी मैंने लिखा हुआ है तो आप भी साथ इस तरह लिखनें यह बहुत इंपोर्टेंट है क्योंकि इसके में से यूनिवस्टी कोईस्टेंस के साथ और वाइबार जिलिटेट चीजें भी इसमें शामल है यह चप्टर आपने कंप्लीटली गाइटन से रीड करना है लेकिन जब आपने एक बार इसको रीड कर लिया तो नेक्स्ट आप पेपर के लिए जब एक्जैम के लिए प्रिपेर करेंगे तो आप जो है फिर्दौस से त्यारी कर ले फिर्दौस से आपने याद इसको जो है फिर्दौस से करना है उसके बाद आगी सर्कुलीशन, सर्कुलीशन में से 11 चप्टर है, तो अगर आप जस्ट प्रॉफ को पास करने के लिए पढ़ना चाहते हैं, तो मैं 4 चप्टर आपको रेकमेंड करता हूँ, आप इसको एक बार गाइटन से जीड कर लें, बाकि आप फिर 2 से त्यार कर लें, ये कौन कौन से हैं, चप्टर नमबर 18, Nervous Regulation, जिसको मैंने मार किया हूँ है, चप्टर नमबर 19, जिसको मार किया हूँ है, Roll of Kidney in Long Term Regulation, उसके पाद चप्टर नमबर 23 है, ये Heart-Val Congenital Heart Defects, चप्टर नमबर 23 है, इसके बाद चप्टर नमबर 24, Circulatory Shocks, ये 4 चप्टर आप यहां से पढ़ेंगे, बाकि आपने सारा फिर्दो से पढ़ेना है तो इस तरीके से आपके कितने markst आप score कर सकते है, 24 markst का था total सा, तो हाठ जब आप पढ़ेंगे हाठ में से आपके 9 और 10 markst आप 12 में से score कर सकते है circulation के अगर 4 शप्टर आप से करते हैं बाकी फिर दो से पढ़ते हैं तो आप जो है 9-10 marks circulation में से भी score कर सकते हैं तो तोटल आपके approximately 20 marks बनके 24 में से लेकिन अब बात करते हैं good marks लेने वाले और distinction वाले students आप kindly जो है अब आपने जो है 20 marks तो एक average students ने मेरे बतायोए तरीके से ले लिए लेकिन अब distinction के लिए उपर जो है आपको fight करने पड़ेगी remaining three or four marks हैं जो उनके लिए उसकी वज़ा किया है मैं इस पर बार सट्रेस क्यों दे रहा हूँ क्योंकि मेरे साथ इसमें हो चुका है एक बार bad log मेरी मेरे तीन marks से फीजियो में distinction रे गई और इसी तरह तीन marks से बायो कैम में वज़ा क्या थी miss guidance कि एक MCQ मैंने skip कर दिया और दो marks का CCQ थारीस में मसला हुआ था लेकिन अब मैं इसके बारे में जब सोचता हूँ तो काफी दुख होता है खैर अल्ला ताला को जो मार कर ले और अच्छे से इनको त्यार करें बढ़के घोटा लगाए इनकिया आप पसानी से distinction ले सकते हैं तो अब बात करते हैं distinction holders के लिए उन्हेंने remaining three four marks हैं उनको कैसे score करना है उसके लिए आपने क्या करना है यह circulation के बताएं यह भी कर लेने और इसके साथ additionally क्या कर लेना है two chapters कर लेने जो मैं good students के लिए recommend कर रहा हूं वो कौन-कौन से 17 चप्टर local and hormonal control of the issues and chapter number 22 cardiac failure वाला आप यह कर लेंगे इस तरह आपके remaining three four marks हैं वो भी upscore कर सकते हैं और असानी से काम कर सकते हैं तो अब चलते हैं इंडिविजूल chapters की detail पर कौन-कौन सा university question important है तो अब मैं आपको बताने वाला हूं chapter number nine heart का यह पहला chapter है इसमें से कौन से important university questions है जो आपने एलिक्यूज और इसी की तोर पर आ जाते हैं पहला तो आपने यह graph है यह यहां पर देखें यह है एक्शन potentials in the cardiac muscle इसके उपर मैंने यह निशान लगा है आप भी इसको mark कर लें यह बहुत important topic है यह जो है university question है यूएजस में आता है अक्सर यह जो diagram बनी हुई है action potential in the rhythmical action potential in millise second जो लिखा हुआ है यह आपने जो दोनों diagram से उपर वाली यह आप इस पे focus कर लें इच्छे से इसको mark कर लें यह दोनों diagram आपने बनानी है इसके साथ important चीज़ जो है जो university questions अक्सर internal में आता है और बार बार paper में है वह यह है summary इस पे आप लिख लें very important जैसे मैंने लिखा ह है यह दो diagram से अब आपने इसमें करना किया है यह summary के जो steps है यह यहां से start होता phase zero और यहां तक यह summary आपने याद रख लेनी है और उसके साथ साथ यह जो दो important diagram से एक यह और एक यह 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 पूरा question जो है यह इस तरह आता है कि action potential cardiac में कैसे होता है आपने जो है यह बना देन क्या होता है इसकी value कितनी है definition आपको आनी चाहिए और इसमें से mc की वक्सरा आज़ेता refractory period के हवाले से तो आपने यह यह याद रखने है नेक्स चलते है important चीज है cardiac cycle लेकिन आपने अब यह याद रखने के cardiac cycle आता क्या है इस diagram को आप focus कर ले इस diagram में तीन चीजे है यह जो blue color की line दिखाए गया है यह volume changes in the ventricle during the cardiac cycle दिखाए गया है तो आपने इन तीनों graph को अच्छे तरीके से जो है याद कर लेने अच्छे तरीके से बनाने की practice भी दो तीन बार बनाकर देखने है इसको practice करने है उसकी वज़ा यह कि यूनिवर्सी question जब भी आता है वो यह तो प हमारी इस प्रॉफ में भी आया हुआ था तो आपने यह बहुत अच्छे से याद रिखना है यह तीनों चीज़ें आपको आनी चाहिए नेक्स चलते हैं important चीज़ जो है वो है regulation of the heart pumping इसमें से जो अक्सर आ जाता है frank starling mechanism frank starling mechanism जो है यह अक्सर internals में पूछ लेते हैं कि frank starling mechanism होता क्या और इस heart के साथ कैसे related है यह मैंने mark किया हुआ है यह आप भी mark कर लें और उसके बाद यह last important जो question है इसमें से long question में heart के related है यह control of the heart by the sympathetic and the parasympathetic nerves यह आपने sympathetic और parasympathetic यह parasympathetic के भी मैंने mark किया हुआ है आप इसको भी mark कर लें साथ-साथ तो आपने यह कर लेना है तो यह आपके पहले chapter में से important university questions में ने mark कर दिया अब आगया rhythmical excitation of the heart यह chapter number 3 ने इसमें से आपने क्या क्या करना है इसमें से सबसे पहले यह जो है पेस्मेकर potential यह बना हुआ है यह normal graph जो है दोनों आपने इसको मैंने mark किया हुआ है यह दोनों आप मार कर लें क्योंकि पेस्मेकर potential की diagram वाक्सर पूछ लेता है तो आपने यह बना दे नहीं है उसके अलावा इसमें important चीज़ क्या है कि flow of the electrical impulses in the heart यह आपने याद रखने है यह देखें rapid ventricular transmission system यह है एक पार्ट इसमें से उठाना है एक्ट्री और वेंट्री अवी नोडर डिले यह शामल इसमें इसकी summary आपको मिलेगी यह diagram है यह diagram उसमें total दिखाया कि impulse कैसे generate होती है और heart में कैसे फैलती है यह important university question ने पूछता है कि वो पुछेगा कि heart में electrical impulse का flow of दिखाएं और बताएं कि कितने second कितने second लेती कहां से कहां तक पहुंचने के लिए तो आपने इसको mark कर देना है यह diagram आपने याद रिखनी है यह बना देना है तो इसी में बस यही डो important questions है अब next चलते है normal electrocardiogram इसमें आपने क्या के चीज़ें याद रिखनी है सबसे पहले आप इस diagram को focus करें यह diagram बहुत important है बार बार university question में पूछी गई है क्या पूछता है कि ECG के normal diagram बना के दिखाएं तो आप यह normal diagram बना देंगे उसके बाद क्या करेगा इसमें आपने जो चीज़ें याद रिखनी हो क्या है कि ECG में waves कौन से होती है segments कौन से होते हैं intervals कौन से होते हैं जैसे उसने यह यहाँ पर दिखा हुआ हुआ है PR interval PR interval के ज़रा focus करें यह PR interval को दिखाया हुआ है तो इस तरीक से आपने यह interval कूछने और यह आपको पता होना चाहिए किस interval का कितना time period होता है कितना time लेता है कौन सा interval किस segment का कितना time होता है बस आपने यह diagram को चैसे focus रहना है यह important ऐसी क्यों है इसके बाद जो next important चीज़ है यह है leads of the electrocardiogram यह lead one lead two lead three इन सब को आप मार कर ले इसके important चीज़ आपने क्या याद रखनी के terminal के lead one का positive terminal और negative terminal कहां पे होता है तूबा कहां पे होता है यह आपने याद रखने और उसके बाद को मैंने importance इन इसके यह लिखा है आप लिखने इस पर यह लिए और इसके लिए diagram आपने यह follow करनी है यह बनी यह diagram यह diagram जो बनी हाट के उपर जब आम leads लगाते हैं तो anthropian tri angle यह important SCQ है यह आजाता है यह यह य मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपने पूरा नहीं करना अब इसमें से जस्ट इंपोर्टन कॉपिक्स टू हैं वह कौन थे हैं वह मैं आपको मार करवा देता हूँ आप मार करने एक तो मीन अलेक्रिकल एक्सिज ऑफ दा हार्ट यह कितने डिगरी होता है जैसे मैंने य इसना याद रख लें उसके बाद इसमें से जो दो इंपोर्टन टॉपिक हैं जो आजाते हैं एक्सर क्रंट ओफ इंजरी यह मार कर लें और इसके साथ है एक जे पॉइंट अब यह जे पॉइंट ना सरफ ऐसी क्यों बलके क्या है औस पी में पूछ लेते हैं कि जे पॉइ पी लिखने हैं उसकी वज़ा यह है कि इसमें से ऐसी क्यों भी आते हैं और बाद का दिया होता कि जैसे इस बार हमारी ओस भी मुश्कल आई थी उसमें तक्रीवन फाइव से सिक्स ट्रेसिस थे एसी जी के वो सारे इसी चैप्टर में से आते हैं तो आपने वह उच्छे से याद रखने जिता हैं अब कौन कौन सी चीजा है इस में पहले है ट्रेकी का आडिया को आख मार कर लें ब्रैडी का आडिया इसको मार कर ले इसको मार किस लिए किया है कि इसकेक खास सौर्पर आप कोई ट्रेस बना के पूछ लेगा कि इसमें कौन सा इंटरवल अबना अर्मल है यह कौन सी कंडिशन है तो आपने वो बतानी हो थी उसके बाद आज़ता है हार्ट बलाग हार्ट बलाग बहुत इंपोर्टेंट है यह कोई भी डिगरी मतलब अक्सर आज़ता है यह जैसे फस् इसको मार कर लें तो उसके बाद आपने जो इसका नीचे लिखा हुआ है यह डिवरेशन लिखा हुआ है इसको मार करना साथ ताके आपको पता चलिए कि नार्मल प्यार इंटरवल का डिवरेशन कितना होता है और इसका डिवरेशन कितना होता है उसके बाद यह सेकंड डि इसमें कोई भी है त्यूरी बेशक आप जैसे भी पढ़े लेकिन आपको कमस कम ट्रेशिस के बारे में पता होना चाहिए जैसे यह दिखाया हुए एक्रियल प्री मेचोर बीट यह दिखाईए यह एक्रियो वेंट्रिकुलर टोटल प्री मेचोर कॉंट्रेक्शन यह है उसके इसको आपने याद रखने है उसके बाद यह आजाती है नेक्स्ट इंपोर्टन टॉपिक इसमें से तो समरा इसका इस चाप्टर में आपने जितने ट्रेसी देना बस उनको मार करना और वो अच्छे से याद रखने पिर वेंट्रिकुलर फिब्रिलिशन यह कभी कभी आज बस इसको आपने इंपोर्टन है इसको याद रखने है इस चप्टर में से यही है तो आप अच्छे से इसमें ट्रेसी याद रखेंगे अब बात करता है सर्कुलीशन में से क्या क्या है इंपोर्टन चीज है तो सर्कुलीशन में से मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले चेप्टर नमबर 18 है, 18 है नर्वस रेगुलिशन, नर्वस रेगुलिशन में आपने याद रिखना है, सिंपेथैटिक एंड ता पेरा सिंपेथैटिक कंट्रॉल अफ दा हार्ट, यह इंपोर्टेंट सीक्यू है, इसके बाद दूसी चीज जो है, यह सिंपेथैटिक वेजो कंस्ट्रीक्टर सिस्टम है, अब इसमें आता है कि सिंपेथैटिक कंट्रॉल जो था है वेजो मोटर सेंटर से, तो जो वेजो कंस्ट्रिक्टर सिस्टम में इसका कंट्रॉल असल में S.E.Q. में आ जाता है कि इस पर दूसरे area of the brain कैसे कंट्रॉल करते है तो आप इसको मार कर लाए ये सारा, ये देखें, ये मैंने मार किया हुआ, तो आप इसको मार कर ले, ये सारा तक्रीब बनेगा यहां होते हैं, baroreceptor का function क्या है, ये वाइवा में भी पूछ लेते हैं, और उसके साथ साथ ये पूछ लेते हैं कि baroreceptor reflex क्या होता है, ये S.E.Q. में आ जाता है important, इसको आपने draw कर ना सीखना है, और उसके बाद, next important चीज है CNS ischemic response, इसको भी आप मार कर ले, ये ischemic response एक बहुत important चीज है, अब उसके लावा आपने इसमें जो चीज़ें याद रखनी है, सिर्फ baroreceptor reflex, CNS ischemic response और parasympathetic control, लेकिन आपने जो distinctions की चीज़ें याद रखनी है, वो क्या है कि आपको पता हो नचेगे कि कौन सा reflex कब activate होता है, pressure में कितनी change आए तो कौन सा reflex activate होता है, आपने नेटियोडेसिस, डियोडेसिस की definition याद रखनी है, और इसके साथ साथ जो most important चीज़ है, वो है रेनन एंगियोटेंसिन मेकानिजम, और इसकी यह जो डाइग्राम बनी हुए है, इसको आप मार कर लें, आप बेतर है, ज्यादा ठीडियोड लिखने की बिज़ाए, यह डा रखने, उसके बाद कुछ चीज़ है, types of hypertension, यह बहुत important है, क्योंकि यह वाईवा में पूछते हैं कि types of hypertension क्या होती है, इवन इस बार मेर्से भी यही पूछा था, external ने कि types of hypertension क्या होती है, तो आपने याद रखनी है, यह गोल्ड बलेट hypertension खास तो पर याद रखनी है, यह पर चाहिए, तो गिड्नी, गोल्ड बलेट, hypertension, यह क्या होती है, यह आपने याद रखनी है, उसके बाद remaining कुछ hypertension की types है, इनको भी मार कर ले, hypertension due to pre-eclampsia, तो इसमें summarize क्या है, क्या है, क्या आपने रेनन अग्योटेंसिन mechanism करना है, और hypertension की types करनी है, जो मैंने मार कर दी है, नियूरोजेनिक hypertension, उसके बाद genetic hypertension, बस आप यह कर ले, इसमें से यही important चीज है, हाँ और इसमें important एक topic है, primary essential hypertension, essential hypertension, आप यह कर ले, इसके बाद next chapter 8, chapter number 22, और chapter number 23, chapter number 3 में से क्या करना है, 23 में से, इसमें heart sounds है, heart sounds में से आपने क्या याद रखनी है, किस heart sound की frequency कितनी हुथी है कौन सी heart sound जैसे यह first heart sound है, यह सारी इनको मार करने है, first, second heart sound, third और यह fourth मैंने आपको बता दी है, आपने इसमें क्या याद रखना है, frequency कितनी हुथी है, area of auscultation कौन सा है, कौन सी physiological है, कौन सी pathological है, यही important चीज हैं जिसमें याद रखनी है, उसके बाद यह dramatic favor करना है, और य पास चीजें जो इस चेप्टर में से दो है, एक है patent ductus arteriosus, यह जिसको मैंने मार कर दिया है, और एक है teratology of the fellow, इसको अपने treatment के साथ याद रखना है, यह पूरा ऐसी की बात है, इसके बाद, circulatory shock वाले chapter है, इसमें shocks की काजिस, सबसे पहले, यह start में जो दी हुई, इसको मा इसके बाद, आपने क्या याद रखने है, कि शौर कौन सा होता है, progressive kin condition में होता है, non progressive kin condition में होता है, कितने pressure पे होता है, आपने बस यह चीज़ें याद रखने है, इसके बाद, last चीज़ें important है, कि hypovolemic shock यह क्या होता है, यह बहुत important है, यह जब भी आएगा scenario की फार्म है इसको आप लाएगे तो डियाग्नोस करें, तो यह hypovolemic shock आपने बताने, नियूरोजेनिक shock इसके बाद यह देखें, hypovolemic shock यह नियूरोजेनिक shock है, यह भी बहुत important question है, इसको mark करने, और last में, यह बहुत important चीज़ है, यह कभी-कभी पूछ लेते हैं, तो treatment भी आपने important याद रिखने हैं, इसके लाएब कुछ चीज़े मैंने, जो cardiac failure वाला पूरा chapter है, chapter number 22, यह आप तकरीवन पूरा chapter ही पढ़ेंगे यहां से, और इसके बाद 17 chapter जो था, last chapter जो है, मैंने distinction अगर आपने लेनी हैं, तो recommend किया, 17 chapter आप यहां से last में करें, इसलिए क्यों बताया है कि इसमें खास important शीज़ है, जो मैंने यह मार्क किए humoral control यह आपने याद रिखने हैं, क्योंकि बाद ऐसे होता है कि external पूछता है definitions, कि humoral control होता क्या है, इवन इस बार मैंने एक friend से पूछा था humoral control, तो ना आने पर external बहुत नराद हुआ था, उसके marks deduct हो गये थे, लेकिन आ सरफ एक topic बज़ता है इस chapter में, वो कौन-कौन सा चीज़ा है, कौन-कौन सी चीज़े हैं कि local control में कौन-कौन से factor involved है, यह जो star में दिये हुए, यह factor आप मार कर लें, तो यह मैंने basic चीज़े हैं आपको बता दी कि किस तरीक से आपने CVS को पढ़ना है, कौन-कौन से chapter कहां स अगर आपको कोई मसला हो रहा है, तो आप वीडियो reverse करके, back करके सुन सकते हैं, बार-बार सुन सकते हैं, और आप मार कर लें, अगर आपको कोई problem हो, आप मुझे comment section में पता सकते हैं, thank you very much.